तुलसीदास द्वारा रचित रामचरितमानस के बारे में माना जाता है कि इसकी चौपाइयों में मंत्र तुल्य शक्तियां हैं। तुलसीदास ने स्वयं रामचरितमानस में लिखा है कि रामचरितमानस दोषों, दुख और दरिद्रता का नाश करने वाली है। रामचरितमानस जीवन का मार्गदर्शन करने वाली रचना है और हिंदू धर्म में इसे बहुत माना जाता है। अगर आप सारी रामचरितमानस का पाठ कर लें तो आपको हर कष्ट से छुटकारा मिल जाएगा। अगर पूरी रामायण आप नहीं पढ़ सकते हैं तो सिर्फ आप सुंदर कांड का भी पाठ करके लाभ उठा सकते हैं। आखिर हम जानते हैं कि तुलसीदास ने रामचरितमानस की रचना कब और कैसे की थी, ये पूरी कहानी आपको हम बताएंगे, लेकिन आप हमारे वीडियो में बने रहें। अगर पहली बार धर्म संवाद को देख रहे हैं तो आप सब्सक्राइब करना और लाइक करना ना भूलें, ताकि इस तरह के वीडियो हम आप तक पहुंचाते रहें जो सनातन धर्म के बारे में आपको जागरूक करता रहेगा। तुलसीदास जी एक महान हिंदू संत, समाज सुधारक, दर्शन शास्त्री और भक्ति रस के कवि माने जाते हैं। तुलसीदास जी राम के परम भक्त थे। उनके राम जी के प्रति श्रद्धा उनके जन्म से ही दिखाई गई थी। माना जाता है कि अपने जन्म के समय वो रोए नहीं थे। पहला अक्षर राम बोला था, इसलिए उनका नाम राम बोला पड़ गया था। उनके गुरु ने उन्हें राम के गुरु मंत्र की दीक्षा भी दी थी। सबसे पहले उन्होंने राम जी का चरित्र अपने गुरु से ही सुना था। लेकिन जब राम बोला से तुलसीदास कैसे बने, ये भी कहानी आपको हम आगे बताते हैं। रामचरित मानस की रचना अपनी पत्नी के द्वारा धिक्कारे जाने के बाद की थी। जब उनकी पत्नी मायके गई थी तो वह उनके पीछे पीछे चले गए थे और कहा जाता है कि वो सांप को रस्सी समझकर दीवार पर चढ़ गए थे। उनकी पत्नी ने उनकी आसक्ति के लिए उन्हें धिक्कारा था और कहा था कि इतना प्रेम अगर भगवान के प्रति दिखाया होता तो तुम्हारा बेड़ा पार हो जाता। इससे तुलसीदास के मन में वैराग्य पैदा हो गया। उन्होंने गृहस्थ जीवन का त्याग कर दिया और सन्यासी हो गए। माना जाता है कि तुलसीदास जी ने रामचरित की मानस की रचना hanuman जी के आदेश पर की थी और hanuman जी ही उन्हें रामचरित मानस की रचना के लिए प्रेरणा दिया था। hanuman जी ने ही तुलसीदास जी को श्री राम से चित्रकूट में मिलवाया था और अयोध्या में जाकर रामचरित मानस लिखने के लिए प्रेरित भी किया था। माना जाता है कि जब तुलसीदास जी में कविता शक्ति का स्फुरण हुआ, पहली रचना उन्होंने संस्कृत में लिखी थी, लेकिन जो पद रात को लिखते थे वो सुबह वह गायब हो जाते थे। एक दिन भगवान शंकर ने उन्हें सपने में अपनी भाषा में लिखने का आदेश दिया। भगवान शिव ने अयोध्या जाकर काव्य रचना करने के लिए कहा और वरदान दिया कि तुम्हारी रचना सामवेद के समान फल देने वाली होगी। माना जाता है कि तुलसीदास जी ने रामचरितमानस की रचना 1631 में मुगल बादशाह अकबर के शासनकाल में की थी। तुलसीदास ने अयोध्या में संपूर्ण रामचरितमानस की रचना की। तुलसीदास ने जब रामचरितमानस की शुरू की थी तो उस समय दिन चैत्र मास की रामनवमी थी। दिन मंगलवार वैसे ही योग्य था जैसा त्रेता युग में श्री राम जन्म के समय था। उस दिन तुलसीदास जी ने काव्य रचना शुरू की थी और दो वर्ष सात महीने और 26 दिन में इस ग्रंथ की समाप्ति हुई। संवत 1633 के मार्गशीर्ष शुक्ल पक्ष में राम विवाह के दिन सातों कांड पूर्ण हो गए थे। ग्रंथ की समाप्ति के बाद तुलसीदास जी ने भगवान की आज्ञा से काशी चले गए और उन्होंने भगवान विश्वनाथ और माता अन्नपूर्णा को सबसे पहले रामचरितमानस सुनाई। कहा जाता है कि जब रात को पुस्तक मंदिर में रखी गई तो सुबह मंदिर के कपाट खुलने पर उस पर सत्यम शिवम सुंदरम लिखा गया था और नीचे भगवान शंकर की सही थी। वहां उपस्थित लोगों ने सत्यम शिवम सुंदरम की आवाज अपने कानों से भी सुनी थी। रामचरितमानस में सात कांड हैं: बालकांड, अयोध्या कांड, अरण्य कांड, किष्किंधा कांड, सुंदर कांड, लंका कांड और उत्तर कांड। रामचरितमानस में सबसे बड़ा कांड बालकांड है, सबसे छोटा कांड किष्किंधा कांड है। रामचरितमानस में 27 श्लोक हैं। रामचरितमानस में छियासी छंद है। रामचरितमानस में 260 सुरठा है। रामचरितमानस में एक हजार चौहत्तर दोहे हैं और रामचरितमानस में चार हजार छह सौ आठ चौपाई है। तुलसीदास ने रामचरित की रचना अवधी भाषा में की है। संस्कृत, उर्दू, फारसी शब्दों का भी प्रयोग किया गया है। इस तरीके से पूरी ramayana की कहानी बनती है और कहा गया है, तुलसीदास जी का मानना है कि रामचरितमानस में दोष, दुख और दरिद्रता तथा कलयुग में पापों का नाश करने वाली ग्रंथ है। रामकथा कलयुग रूपी सांप के लिए मोरनी है। रामकथा मनोरथ पूरे करने वाला कामधेनु गाय है। सुंदर संजीवनी जड़ी भी है। रामकथा संपूर्ण विश्व का भार उठाने में अचल पृथ्वी के समान है। इसलिए अगर आप सनातन धर्म से हैं तो आपको रामचरितमानस का पाठ एक बार अवश्य करनी चाहिए, इसलिए कि ये आपको जीवन जीने की कला भी रामचरितमानस में आपको सीखने को मिलता है। तो आप देख रहे थे धर्म संवाद, और इससे जुड़ी अगर और भी कोई जानकारी चाहिए तो आप कमेंट करके हमें आप बता सकते हैं।